हेलो एब्रिवन माइनेम इज सुसान्त और आप देख रहे हैं CNC टेक्निक चैनल तो आज की इस वीडियो में टूल लाइट मैनेज कैसे किया जाता है उसके बारे में डिसकस करेंगे एक पर्टिकुलर टूल की लाइफ होती है जैसे एक टूल कितने कॉम्पोनेंट को प्रोसेस करेगी उसके बार हमें उसको रिप्लेस करना है तो यही टूल हर मसीन पे टूल की लाइफ पेज़ेस होते हैं तो जिस पे हम यह सेट कर सकते हैं कि इस टूल की लाइफ इतनी है और उसके बाद मसीन पे एक अलार्म क्रेट होगी प्लीज रिप्लेस इस टूल टूल एक्सपायर तो इसी के बारे में डिसकस करेंगे कैसे उस पे टूल लाइफ इंपूट करेंगे और इस से आपको कैसे मसीनिंग करने में या माल लीजए टूल लाइफ एक्सपायर होने के बाद कैसे एक टूल को रिप्लेस करेंगे या मसीन औटमेटिकली कैसे सेकंड टूल को कॉल करेंगी उसी के बारे में डिसकस करते हैं चलो, आज की इस वीडियो में फैनुक कंट्रोल पे टूल लाइफ मेनेजमेंट कैसे सेट करते हैं, उसके बारे में डिटेल में डिसक्स करेंगे, प्लस प्रैक्टिकली इसे मसीन पे भी इन्पुट करके देखेंगे, तो चली पहले बोर्ड पे इसके बारे में थोड़ा बह बेरेज करेंगे, तूल की एक पर्टिकूलर टूल है, हमें पता है, ये पर्टिकूलर टूल जैसे, मैंने एक टूल दिया, एंड मिल दिया आजंने पता है कि ये ट्यायर और ये कि इक त diff इसाउम्में टूमें बैकि घ्सिय लह जो लगा हुँए हमारा 200 component में process होनेके बाद operation करने के बाद ये टूल हमारी वेर हो जाएगी जैसे ये टूल वेर हो जाएगी तो हमें इस टूल को replace करना है इसी की input हम machine में tool like pages में कैसे set करेंगे उसी की बारे में ये आज की video है तो टूल लाइब पेज में एक टूल ग्रूप होता है, जैसे टूल ग्रूप 0000 ऐसे one लिखा होगा, तो ये टूल ग्रूप one होगया, उसमें ताइप होगा, ताइप यहां पर साइकल काउंट करेगा, तो पर मिन्ट काउंट करेगा, तो अभी पर साइकल के लिए वन इंपूंट किया, लाइफ हमें जैसे यह एक साइकल कंप्रीट होगा, तो यहां पर 1 हो जाएगा उस इसी ग्रूप में हम कौन-कौन से टूल यहां पर इंपूट करेंगे जैसे नंबर 1 हो गया टी कोड हम देंगे 1 तो इसकी हाइट कोड भी 1 होगी और डी कोड भी 1 देंगे तो यह टूल नंबर 1 की लाइग हमने 200 सेट कर दिया वैसे ही एक दो नंबर लेंगे और सिरियल नंबर 2 हो गया टी कोड टू हो गया और उसकी हाइट कोड भी 2 और डी कोड मतलों डाय कोड वो भी 2 जैसे ही हम यह इंपूट सेट कर देंगे और मसीन पे जहां पे हम टूल नंबर एंटर करते हैं वहाँ पे हमें ऐसे इंपूट करना होगा यह जीरो सिक्स कि टी कि टी क्या एंटर करेंगे तो नंबर नहीं एंटर करेंगे हम इस ग्रूप का नंबर और उस पे अंडेट एड़ करेंगे जैसे इस टूल ग्रूप का नंबर वन तो हम उसके एंड़ेड लाइड करेंगे तो 101 हो गया टी जिरो टी 101 यह टूल में यह जो प्रोग्राम में हम टूल नंबर देंगे तो यह टी 101 देंगे जैसे ही एक बार साइकल प्रेस किया और एक साइकल कम्प्लिट होगा तो इसमें काउंट 1 हो जाएगी ऐसे जिपनी बार साइकल रन करेंगे उस हिसाथ से यहां पी काउंट बढ़ता रहेगा जैसे ही यहां पे काउंट 200 हो जाएगा तो वो क्या करेगा उस tool को change करके number 2 पे जो tool है जैसे 2 number tool है हमें यहाँ पे उसको run करेगा 200 time फिर से उसको 200 time run करेगा मतलब टूल कोड टी कोड 1 तो टूल नंबर 1 पे भी हम T1 पे एंड मिल डायट 10 रखेंगे और T2 पे भी एंड मिल ही लोड करेंगे दायट 10 का तो हमें एंड मिल यह जो टी 1 पे एक एंड मिल था डायट 10 का उसकी 200 count 200 cycle पूरे होने के बार प्रोग्राम हमारा इस टूल कोड से T2 को फिर से 200 बार रन करेगे तो यही चीज़ अब प्राक्टिकली देखेंगे मसीन पर चलिए मसीन पर चलिए देखते हैं इस पर आज टूल लाइफ सेट करके देखेंगे यह फैनुक की वी एमसी यह फैनुक कंट्रोल है तो सबसे पहले आपको टूल लाइफ पेज में जाना है आपकी मसीन पर आप का क्या प्रोसेस है आप देख लेना तूल लाइफ ने गए यहां पर आपको दिख रहा होगा ग्रूप वान ग्रूप टूप तो ऐसे अलग अलग ऐसे 16 ग्रूप होते हैं मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको दिखा देता हूं देखिए थ्री फोर हो गया यह ग्रूप नंबर है तो आप हम एक ग्रूप वान में काम करना है तो ग्रूप वान में सारा पैरमेटर डालेंगे ग्रूप वान लेते हैं अपने ग्रूप वान के लिए ऐसे ओपरेशन मोड को प्रेस करेंगे सॉप्ट की में और एडिट बटन को प्रेस करता ही यह आपकी ग्रूप वान की सारी पारामेटर डालने एंटर करने के लिए पेज आ जाएगा तो सबसे पहले आपको इस ग्रूप में टूल ग्रूप वान में कौन सा टूल लेना है मुझे यह फाइव नमबर और सिक्स नमबर टूल लेना है तो की से फाइव एंटर किया और इंसर्ट करते ही एक टूल क्रेट हो गया इस टूल के पारामेटर में टाइप में वान रखेंगे जो पर साइकल है पर साइकल काउंट करेगा तू रखने से पर मिनिट काउंट करेगा फिर लाइफ जैसे टोटल लाइफ टू डाल दिया मैंने टू इंपुट किया यहां पर यहां से टू आया और इंपुट दू हो गया फिर काउंट अभी जीरो है फिर यहां आते हैं टी कोड फाइव है टूल नंबर फाइव है और एच पे चलते हैं एच कोड हाइट हो गया तो यह भी आपका फाइव ही रहेगा अब प्रोग्राम में कैसे इंपुट करेंगे इस टूल को कॉल करने के लिए टूल ग्रूप को कॉल करने के लिए वो प्रोग्राम पेज में चलके देखते हैं उससे पहले इसी ग्रूप 1 में ही एक टूल और ले लेते हैं अभी T5 लिया था T6 ले लेते हैं उसके लिए 6 लिखेंगे और 6 कीबोर्ड से इंपुट करेंगे और यहाँ पे सॉप्ट की से इंसर्ट प्रेस करते ही टूल नंबर 6 क्रियेट हो गया इस पे भी H कोड और D कोड सेम कर देते हैं 6 इंपुट और करसर से इस साइड आते हैं D पे और यहाँ पे भी 6 इंपुट कर रहेते हैं अब हमारा ग्रूप वान में दो टूल क्रियेट होगे दोनों टूल की लाइफ देखते हैं यह कैसे काम करता है अब प्रोग्राम पेज में चलते हैं प्रोग्राम फोल्डर पे जाके प्रोग्राम फोल्डर पे क्याविटी पे है हमारा क्याविटी को सिलेक्ट दिया इस पर फिप्टी थ्री ले लेते हैं इस पर फिप्टी थ्री इन्पुट करेंगे प्रोग्राम ओपन हो जाएगा अब यहां पर टूल नंबर पर M06 लिखेंगे और टी टी ग्रूप नंबर वन लिया है हूँ आपने तो उस पर हंड्रेड आड करेंगे तो हंड्रेड वन हो गया तो टी वन लिखेंगे टी वन जिरो वन लिखती है यह प्रोग्राम होगे आपका कंप्लेट अब इसको रन करते हैं टूल लाइफ में देखिए टोटल लाइफ टू पड़ा है और काउंट जीरो है अभी मैं उस प्रोग्राम को रन करता हूँ जैसे यह आपका प्रोग्राम सेलेक्ट हुए आटो मोड पर इसको रन करते हैं अब चलते हैं टूल लाइफ पेज़ पर अब चलते हैं टूल लाइफ पेज़ पर देखिए यहां पर काउंट वान हो गया टोटल लाइफ हमने टू डाल रखा है फिर से फिर से साइकल स्टार्ट करते हैं अब यह इसकी काउंट पूरी होगी एक नमबर टूल की जैसे पांच नमबर टूल की काउंट पूरी होगी तो यह देखिए अब जैसे ही मैं रन करूंगा दुबारा साइकल स्टार्ट करूंगा देखिए सिक्स नमबर टूल चेंज हो गया यह भी आपका दो बार ही रन होगा अब अलार्म आ जाएगा और टूल इन सेम ग्रूप आर यूजट ऐसे आप टूल लाइफ मैनेज कर सकते हैं टूल लाइफ पेज में अब 01 एक स्टार सा दिख रहा होगा स्टार मतलब एकस्पाइड हो गया और अभी यह एवेलेबल इस एडिरेट का यह दिख रहा है आपको सिम्बोल यहां पर यह छे नमबर टूल पर है तो यह अभी एवेलेबल है जो कि दोनों टूल की लाइफ आपकी एंड हो चुती है ऐसे टूल लाइफ मेनेज किया जाता है